नमस्ते दोस्तों मैं आ रही आ रही किचन पे आप सभी का दिल से स्वागत है ब्रत की आप एक ही रेशिपी खाका के बोर हो गए हो तो आज मैं ब्रत इस पेसल एक ऐसी रेशिपी लेकर क्या हूँ हूँ जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा मेरे कहने पे इस रेश रेशिपी अच्छे से समझ में आएगी और अगर आप वीडियो पे नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रिस कर दीजिएगा वीडियो को प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में सेयर जरूर कर दीजिएगा अगर आप और यहां पे मैं ले रही हूँ दही दही चार बड़े ले रही हूँ चमच आप यहां पे जादा भी ले सकते हूँ यह कटोरी दो कटोरी कितना आपको रेशिपी बनानी है उसे साब से और दही नहीं लेना चाहते हो तो टमाटर ले सकते हो टमाटर यहां पे चार बड़े मेरे पास टमाटर नहीं थी इसलिए मैंने दही ली है आप इस रेश्पी को टमाटर से भी बना सकती है और दही से भी इतनी स्वाधीश्ट एस सब्ची बनती है कि आप सच में रोटी के साथ चावल के साथ ऐसे भी जरूर आप बनाना पसंद करोगे बनाओगे अपने कीचन म बनाओ है तो हमने कीच लिया है अपनी ग्रेवी को और उसके लिए यहां पे एकडायी लिया है और बहुत कम तेल से बनती है रेश्पी ज़ादा कहिं करीपत्ता ढालना नहीं भूलियेगा करीपत्ता से आपकी रेश्पी बहुत ही स्वादिश्ट बनती है लेकिन नहीं है तो फिर कोई बात नहीं है लेकिन यहां पे ना मैंने फ्रेस करीपत्ता डाला है आप सूखी करीपत्ता भी डाल सकती है सूखी करीपत्ते तो हर कोई अपने घर में रखता ही है तो वो डाल दीजेगा और यहां पे जो हमने दही पीसा था सारे मसालों के साथ मिर्ची के साथ अद्रग के साथ धनिये के डंठल जरूर डालना तो ओ डाल देंगे यहां पे आप टमाटर ले सकते हो जैसे कि मैं बार बार कह रही हूँ लेकिन टमाटर नहीं खाते हो ब्रत में तो दही से बनाएगा इतनी अच्छी आपको रेस्पी जब तक हमारी क्रेवी पक रही है उसके लिए एक और चीज हमें यहां पे बनाना है तो यहां पर लेना कानल में जाके साभूनाने को तो देख ज़ेगा एक यह पर कुटू का आटा और सिणहारे ले सकते हैं लेकिन राजगिरी काटा रागी काटा बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो अगर इन शारी चीज़े नहीं है तो क्या करेंगे इस शारी चीज़े नहीं है तो मकाने का पावडर बना लीजिएगा और उसे भी यहां प भी जाते हैं ज्यांदा भी नहीं डालना है तक अब आझ मतलब कि अकठा मुठी बदने लगे बस इसको द्राइन करना है बस जाकता अरगी काहँ या कुटो काटा सिगाड़े काटा नहीं नहीं लेना है यां पर इटली टेंड में ले रही हूं तो यहां इसमें लगा दूंगी जरसा देसी खी तो देखे आप यहां पे कोई प्लेट कटूरी थाली ओ भी ले सकते हो थाली में भी आप छोटे-छोटे इसको हम इटली बना रहे हैं साबुदाने की तो इस तरह से एक घोल तो नहीं है कि हम डाल देंगे तो ऐसे बन जाएगी नहीं अपने हाथों से ही हमें सेप देना पड़ेगा तो यहां पे इस तरह से देखे लड़ू के तरह बंद लें हैं ज्यादा मैंने इसमें नहीं डाला है रागी कटा जो आप डालोगे नहीं बहुत जादा मद डालेगा नहीं तो साबुदाने का फ्लिवर जो है वह दब जाए इस तरह से सारे बना लेंगे बहुत जल्दी बन जाती है कोई प्रॉब्लम नहीं होती है हमने वीडियो को कहीं से स्किप नहीं किया है जैसे मैं बना रही हूं देखे आसानी से बन जाती है और एक रेसिपी सच में खाने में बहुत जादा अच्छी लगी थी हमको बहुत साले अच्छे से भूलन लगें इस में बहुत सारे युथ मैं लेकिन भाकई में कम भी निरेसिपी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी तो यहां पर एक जाए है इसमें आलू को कटकर के नहीं डालिएगा उसे तोड़ य ज़िस और उसandकर चाहई है युधा खाया जबी आ तो इसी तरह से ग्रेवी एक घूली होती है आलू और थोड़ी थोड़ी आलू बढ़ी भड़ी दिखती है तो उसी तरह को बनाना है तो इस तरह से आपको तो लेना है हाथों से कट करके बिल्कुल नहीं डालिएगा यह देखिए थोड़े से आलू को अच्छे से मसालों के साथ भूनेंगे ताकि सारे मसाले हमारे आलू में आ जाए और उसके बाद यहां पर पानी लेने हैं तो पानी थोड़े से ग्रेवी पतली बनाएंगे हम लोग तो यहां अच्छी और यहां पर एकठा ही बना लेंगे ताकि हमारे गैस की बचत होगी तो यहां पर इटली साचे को रख दिया है और इस तरह से ही हमारी इटली और इटली की जो करी है वह भी बन जाएगी और कोई बरतन सेट नहीं हो रहा था यही बरतन सेट हुए इसके उपर तो बन गई है इतनी अच्छी लगी रिस्पी सच में ना क्या ही बताओ मैं बहुत ज़्यादा अच्छी लगी तो मेरे कैने पर इस रेश्पी को जरू टाइब कीजिएगा ब्रत नहीं रखते हो तो भी आप इस रेश्पी को बना सकते हो तो थोड़ी सी धनिया पती डाल रहे तो यहां पे आप लोग ना इसे चावल के साथ रोटी के साथ पराठों के साथ पूरियों के साथ भी इस सब्जी को खा सकते हो इसका एक स्पेसल तड़का त्यार करेंगे तो जरूर दीखिएगा यहीं से वीडियो को स्क्रिप करके नहीं चले जाएगा छोड़के तो इस देशी खी डाला है और मुमफली डाला है और केमरी में आने रहा है तो मुमफली पहले डालेंगे ताकि अच्छे से भून जाए मुमफली उसके बाद यहां पर मखाना डालेंगे बहुत अच्छा लगता है इसका तड़का नहीं है कोई चीज तो आप स्किप भी कर सकते अब चलिए इसका इसपेशल तड़का तैयार हो चुका है और यहां पर अपने सबजी में तड़का लगा लेते हैं सच में सबजी दिख करके बहुत ज़ड़ा अच्छा लग रहा है न तो खाने में बहुत ज़़दा अच्छा लग रहा था मेरे पती ने तो इतनी और यहां पे देखिए अपने इतली को रखेंगे और इसके ऊपर से आप जब सर्व करें तो इस तरह से देखिए सब्जी डाल देंगे और सच में यह रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी मुझे लगता है अगर रेसिपी आपको पसंद नव आए आप मिलेंगे अगली वीडियो में थेंक यू